Good evening dear students, आज हम आपको एक और अच्छा सा टॉपिक पढ़ाएंगे जिसको हम बोलते हैं evidences of organic evolution. Organic evolution में क्या-क्या ऐसी चीज़ें थी कि वो Evidence, वो साक्ष्य हमको बताएंगे कि कैसे Organic Evolution से हमारे, uh, क्या ये अर्थ पर क्या हुए ऑर्गेनिज्म का, जीवों का फॉर्मेशन हुआ है। ठीक है, तो इनमें हम क्या करेंगे, जो ये हम Organic Evolution के Avidences को पढ़ेंगे उनमें हमको अप्रॉक्सीमेटली कितने एट, आठ Avidences को पढ़ना है और उसमें से पहला Evidence है पेलियंटोलॉजिकल Avidences. तो ध्यान दीजिएगा, ये जो पेलियंटोलॉजिकल Avidences है, ये Palaeontology क्या होता है पहले इसको जानेंगे तो फिर Avidences आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तो देखिए, जो पेलियंटोलॉजिकल जो आ, क्या है वर्ड है या टर्म है, इसका मतलब होता है the study of fossils. The study of fossils is called palaeontology. अब अगर हम बात करें कि जो ये Palaeontology था ये दिया किसने था, इसकी खोज कैसे हुई थी, तो एक बहुत ही महान प्रोफेसर थे जिनका नाम था लियोनार्डो दा विंची। ठीक है, लियोनार्डो दा विंची या दा विंची आप कह सकते हैं। ठीक है ना, तो इस आ, ये क्या थे, फादर थे। इसके बाद आ, किसके फादर थे, ये Palaeontology के। इसके बाद फाउंडर कौन था, तो फाउंडर हम बोलेंगे जॉर्ज क्यूवियर। ठीक है, George Cuvier was a founder, यही क्या थे, उनके फाउंडर थे। अगर हम बात करें इंडियन फादर की, मतलब इंडियन फादर ऑफ Palaeontology, तो डॉक्टर बीरबल साहनी। ठीक है, डॉक्टर बीरबल साहनी, इन्हीं के नाम से लखनऊ में जो हमारा कैपिटल है, किसका कैपिटल है, उत्तर प्रदेश का ना, वहाँ पर इनकी एक इनके नाम से इंस्टीट्यूट बना है पैलियो बॉटनी की। तो हम बात करेंगे उस इंस्टीट्यूट का नाम है, क्योंकि ये क्या थे बॉटनी में, ये बॉटनिस्ट थे, तो वहाँ पर था the Birbal Sahni institute of palaeo botany in Lucknow. ठीक है, तो इसके बाद अब हम एक और साइंटिस्ट थे जिन्होंने Palaeontology की क्या दी थी, या फॉसिल्स हम कहें, क्योंकि यहाँ पर हम स्टडी किसकी कर रहे हैं, फॉसिल्स की। तो Palaeontology में एक क्या थे साइंटिस्ट थे जिनका नाम था चार्ल्स लिल। ठीक है ना, L Y double L, Lyell. Charles Lyell ने ये कहा कि हम फॉसिल उसको कहेंगे जो पास्ट में, पास्ट में क्या है, लगभग दस हजार साल पुराने समय से, ठीक है, दस हजार साल के पहले समय से वो क्या हो, किसी रॉक के नीचे इम्प्रेस्ड हो या दबा हुआ हो, उसी को हम क्या कहेंगे, फॉसिल कहेंगे। तो यहाँ पर क्या किया कहा गया, इंग्लिश में देखिए लिखा है इम्प्रेस, इम्प्रेस ऑफ या इम्प्रेशन यहाँ कर सकते हैं, इम्प्रेशन ऑफ, क्या लिखेंगे, इम्प्रेशन ऑफ पास्ट, कितना, minimum ten, ten thousand ईयर्स एगो, ठीक है, फाउंड इन रॉक। जब कोई भी मटेरियल्स या कोई भी बॉडी ऑर्गन्स हो, चाहे प्लांट्स के हों या एनिमल्स के हों, वो कहाँ पर रॉक के नीचे इम्प्रेस्ड हों, दबे हुए हों, और उनकी जो दबने की एज हो वो लगभग दस हज़ार साल से अधिक होनी चाहिए, दस हज़ार साल से कम नहीं होनी चाहिए, तभी हम उन्हें क्या बोलेंगे, फॉसिल्स कहेंगे, ठीक है ना। अब इसके बाद इससे क्या होता है, जो हम फॉसिल्स पढ़ते हैं ना, fossil provided one of the most acceptable evidence in support to the organic evolution. ये कौन कह रहा है? ये Palaeontology कहता है कि अगर आपको बेस्ट क्या चाहिए, एक्सेप्टेबल और सपोर्टेड थियरी चाहिए या, अ, Evidence चाहिए Organic Evolution का, तो Organic Evolution का सबसे अच्छा और सबसे क्या है बेस्ट जो Evidence है वो क्या है, फॉसिल। तो क्या होता है, फॉसिल हमें प्रोवाइड करता है क्या, fossil provide one of the most acceptable evidence in support to organic evolution. Clear? Now अब यहाँ पर हम देखेंगे एक एक करके हम डिफरेंट टाइप्स के फॉसिल्स को क्या करते हैं, पढ़ते हैं। पहला है अनअल्टर्ड फॉसिल। अनअल्टर्ड का मतलब जिसको छुआ ना जाया ना गया हो, वो ऐसे के वैसे क्या हो, वो दबे हो, जिसको डिस्टर्ब ना किया गया हो। तो अनअल्टर्ड फॉसिल में इसमें आपका आ जाएगा पहला क्या, इम्प्रेस्ड इन आइस। ये ऐसे फॉसिल्स हैं जो कहाँ पर जा करके दब गए, आपके आ, जो आइस है उस आइस में। ऐसे बहुत सारे देश हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ता है, हो सकता है कोई बर्फीला तूफान वगैरह आया हो और कुछ जानवर उसके अंदर क्या हुए हों, दब गए हुए हों, दब गए हुए हों, और आज भी वो ऐसे के वैसे क्या हैं, पड़े हुए हैं। और जब उनको कुछ टाइम के बाद निकाला गया, लगभग दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार साल के बाद, तो वो वैसे के वैसे ही पड़े थे। जैसे इसमें एक आज जो हाथी हम जिसको बोलते हैं उसमें देखे थे, उसको हम क्या बोलते हैं, मैमथ कहते हैं, मैमथ, ठीक है ना। Mammoth is the example of the unaltered fossils. Clear? Now the second is petrified fossil. Petrification से ही रिलेटेड है क्या, रिप्लेसमेंट, ठीक है ना, एक से दूसरा क्या हो जाए, रिप्लेस हो जाए, एक की जगह दूसरा आ जाए। जैसे देखिए, it is the most common fossil, ठीक है ना, most common fossil is it. ये क्या है, एक मोस्ट कॉमन फॉसिल है। यहाँ पर हम क्या पढ़ेंगे, रिप्लेसमेंट। यहाँ पर देखो, replacement of organic part by mineral deposits या मिनरल डिपॉजिट्स। जो मिनरल्स हैं और जो Organic पार्ट हैं, किसी भी एनिमल्स या प्लांट्स का जो Organic पार्ट है वो रिप्लेस हो जाए किससे, मिनरल से। जहां पर मिनरल है वहां पर क्या हो जाए, Organic पार्ट्स हो जाए डिकम्पोज्ड होकर के, और जहां पर Organic पार्ट्स हैं वहां पर डिपॉजिट हो जाए क्या, मिनरल। तो ऐसे फॉसिल्स को हम बोलते हैं क्या, पेट्रीफाइड फॉसिल्स। इसको हम पेट्रीफिकेशन भी कहते हैं। अगर हम ये बात करें तो सबसे पहले क्या, ह्यूमन बॉडी की जो टीथ होती है उसकी फॉसिल्स को पहले देखा गया था, किसके थ्रू, पेट्रीफाइड के थ्रू।
ये आपका क्लियर हुआ। दूसरा है मॉल्ड फॉसिल्स। ये मॉल्ड फॉसिल्स ऐसे होते हैं जैसे बॉडी का कोई एक्सटर्नल ऑर्गन जो होता है वो किसी कीचड़ वगैरह में दब जाए, ठीक है। अब दबने के बाद वो ऐसे कई हजार साल तक वैसे पड़े रहे, तो ऐसे फॉसिल्स को हम क्या बोलते हैं, या मड या सॉइल में वो क्या होते हैं, पड़े रहते हैं, तो ऐसे फॉसिल्स को हम क्या बोलते हैं, मॉल्ड फॉसिल्स कहते हैं। जैसे only external structure are impressed in wet soil और इन मड, वो क्या हो, वेट सॉइल, गीले जो या कीचड़ होते हैं या जो गीला मिट्टी होता है उसके अंदर या मड के अंदर वो क्या हो जाते हैं, ऐसे जब दब जाते हैं उनका स्ट्रक्चर और वैसे दिखता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं आपका क्या, मॉल्ट्स फॉसिल। ये फुटप्रिंट वगैरह के जैसे भी हो सकता है, ठीक है ना। अब अगला है क्या, कास्ट फॉसिल। कास्ट फॉसिल मतलब फुटप्रिंट जो क्या है, सॉफ्ट पार्ट होते हैं, जैसे लीफ हो गया, ये सब हो गए, ये सब क्या हो जाए, दब जाए। अब देखिए इन सब फॉसिल के अकॉर्डिंग ये सब मिला हुआ है और तब उसके अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि हो सकता है कोई सॉफ्ट पार्ट आकर के क्या हो गया हो, दब गया हो, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें वहां पर या तो क्या हो, या तो हूबहू वही चीज मिल जाए या उसका प्रिंट मिल जाए, ठीक है, या तो वही चीज मिल जाए। जैसे अभी डायनासोर्स के क्या मिले थे, बोन्स मिले थे, ठीक, या तो कहीं कहीं डायनासोर का बोन क्या हुआ, डिकम्पोज हुआ और उस बोन की जगह वो बोन जहां पर था वहां रॉक में क्या हुआ, उसका शेप बन गया, ठीक है, प्रिंट हो गया, वो छप गया, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, कॉस्ट फॉसिल कहते हैं। और दूसरा है आपका पांचवा है, सॉरी पांचवा आप पढ़ेंगे क्या, पांचवा है आपका coprolites fossil. What is coprolites fossil? Preservation of content of the intestine, excreta of many animals like ancient shark and fishes and reptiles, ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं, कोरोलाइट्स फॉसिल्स कहते हैं। आइए हम थोड़ा सा और देखते हैं कि पहले मान लीजिए अगर रेप्टाइल्स थे ना, अब उन रेप्टाइल्स से कैसे बर्ड का Evolution हो गया, ठीक है ना। तो आइए हम देखते हैं, उसको आर्कियोप्टेरिक्स कहते हैं। The link, the connecting link between fossil connecting link between the क्या, Aves and reptiles. Okay, now Archaeopteryx fossil connective link between bird and reptiles, जहां पर बर्ड है इसको हम एवियंस भी कहते हैं, एवीज, ठीक है। इसके बाद कह रहे हैं कि fossil was discovered by Wagner from Bavaria of in Germany. ये वाला लाइन देखो, ये वाला fossil was discovered by Wagner from Bavaria in Germany. Germany का एक क्या है वो जगह है जर्मनी में जिसको बोवेरिया कहा जाता है, वहां से फॉसिल को फर्स्ट टाइम किसने डिस्कवर्ड किया था, जो आपके क्या हैं प्रोफेसर हैं, उनका नाम है वागनर, ठीक है ना। अब इसके बाद फिर कहाँ, it was found in the, it was found in the rock of Jurassic Park period. ये रॉक पाए थे, कब ये रॉक मिला था इनको, वो कब का रॉक था, जब इसकी स्टडी की गई तो जुरासिक पीरियड का रॉक था, ठीक है ना, जिसमें डायनासोर्स वगैरह दिखे थे।
इसके बाद था रेप्टेलियन करेक्टर, इन्होंने देखा तो देखा जब रेप्टिल, रेप्टेलियन करेक्टर को इन दोनों से मैच कराया गया तो क्या देखा गया, long tail was present, reptiles के पास लॉन्ग टेल प्रेजेंट था। दूसरा क्या था, बोन्स वाज नॉट, क्या न्यूमेटिक, मतलब उनमें वायवी बोन नहीं पाए जा रहे थे। उनमें कैसे बोन्स पाए जा रहे थे, उनमें अब क्योंकि आपको पता है पक्षियां जो होती हैं वो उड़ती हैं तो उनमें क्या होता है, खोखला बोन होता है उनके बोन, और हमारे भी बोन में क्या होता है, जगह होते हैं, उसी बोन में के अंदर बोन मैरो होता है। ये दूसरी बात है, यहाँ पर नहीं जाना हमको, यहाँ पर जाना है कि न्यूमेटिक जो बोन थे वो क्या थे, प्रेजेंट नहीं थे, एब्सेंट थे, किसमें, रेप्टाइल्स में। और क्या प्रेजेंट ऑफ वीक स्टर्नम, जो स्टर्नम होता है उन, उनमें भी स्टर्नम पाया जाता है, लेकिन उनका स्टर्नम क्या होता है, वीक होता है, ठीक है ना। अगला है present of free caudal vertebrae, vertebrae in the as in lizard. Lizard में क्या होता है, कैडुअल वर्टिब्री पाया जाता है। वर्टिब्री क्या होते हैं, जो छोटे छोटे बोन होते हैं, बैकबोन होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, वर्टिब्री कहते हैं। और जब ये बैकबोन क्या होते हैं, एक कॉलम में हो जाते हैं तो उसको हम वर्टिब्रल कॉलम कह देते हैं, ठीक है ना। अब देखिए similar teeth present in jaw, और दोनों के जॉ में क्या थे, सिमिलर टीथ क्या थे, पाए जा रहे थे। यहाँ पर देखो कुछ ऐसी चीजें हैं जो हैं जो क्या कर रही हैं, कनेक्ट कर रही हैं। यहाँ पर सिमिलर टीथ दोनों में पाए जा रहे थे। Present of free caudal vertebrae bones जो लिजार्ड में भी पाए जाते हैं। आइए अब जो क्या कर रहे हैं, एवियस की, जो एवियंस है इनकी, इनका हम कैरेक्टर देखते हैं। तो एवियंस का जो कैरेक्टर है वो क्या है, प्रेजेंट ऑफ फीदर, उनमें क्या था, फीदर था। तो आप देखेंगे एनसीईआरटी के बुक में और बहुत सारी साइड बुक में क्या दिया है, दोनों के कैरेक्टर और फिगर भी दिया है। वहां पर देखेंगे तो रेप्टाइल्स के बाद पंख भी ऐसे जब शुरू शुरू में, अब वहां पर जो परमानेंटली उड़ने लगे थे वो क्या हो गए, बर्ड बन गए, और जो नहीं उड़े धीरे धीरे, क्योंकि वो क्या था, इन्वायरमेंटल कंडीशन चेंज हुआ, और जब इन्वायरमेंटल कंडीशन चेंज हुआ तो वो अपने आप को क्या किए, उसी हिसाब से ढाल लिए, और कुछ उड़ने लगे तो वो बर्ड बन गए, और जो नहीं उड़े वो क्या हो गए, रेप्टाइल्स ही रह गए। अगला है four limbs was modified in, यहाँ पर देखिए the two jaw were modified into beak, और क्या थे, दो जो दोनों जा थे, जो दोनों ऊपर नीचे का जबड़ा था वो किसमें, चोचे, चोंच में बदल गया, बीक जो था उसमें बदल गया। The fore limbs were modified into wings, और जो उनका अगला वाला पैर था वो किसमें बदल गया, पंख में बदल गया। आप देखेंगे बहुत सारा हॉलीवुड मूवीज है, उनमें उनके क्या थे, और डायनासोर्स जो थे, एक रानी लेके रहती हैं, वो उसको मांस वगैरह खिलाती हैं। कोई मूवी है, हमको उसका नाम नहीं याद आ रहा है, उसमें देखेंगे तो उसको उस डायनासोर के पास पंख भी था, वो क्या था, नीचे भी चलता था, उसके एक पैर पूंछ भी थी और पंख भी था। तो वहाँ पर जाकर देखेंगे तो वो सबसे बेस्ट मूवी है आपको क्या बताने के लिए, the connecting link between bird and reptiles, ठीक है ना। इसके बाद फिर अगला कह रहे हैं कि नहीं तो देखिए हम आ, अगली वाली जब वीडियो लेके आएंगे तो हम उस मूवी का आपको नाम बता देंगे, ठीक है ना। आप वो मूवी देखे हैं भाई, आप कई बार देखे हैं, आपको वो शॉर्ट वीडियो में भी बहुत लोग लगाते हैं, ठीक है ना। दूसरा है four limbs was modified into wings, ये हो गया। अगला Evolution, अब हम देखेंगे क्या जो Evolution हुआ है पेडिग्री किसमें, हॉर्स में, ये पूछा जाता है, एक बार पूछा गया था नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है ना। तो evolution, evolution of horse, evolution of horse में क्या हम उसकी पेडिग्री, पेडिग्री का मतलब जब हम किसी के फैमिली को या किसी इंडिविजुअल्स का क्या करते हैं, उसके फैमिली का या उसके क्या खानदान का हम क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं, जानकारी रखते हैं, उसी को हम पेडिग्री एनालिसिस कहते हैं। तो इसमें देखिए fossil of horse was found in North America named Eohippus, उसको क्या नाम दिया गया था, इओहिप्पस नाम दिया गया था, ठीक है ना। और देखिए सबसे सबसे पहले इसको खोजने वाले जो साइंटिस्ट थे उनका नाम था आ, प्रोफेसर मार्स, ठीक है ना। कौन, जो पेडिग्री एनालिसिस या जो Evolution को देखे थे किसमें, हॉर्स में, क्या नाम था उनका, आ, उनका नाम था प्रोफेसर मार्स। इन्होंने क्या बताया कि primitive fossil of horse was found in North America. उसका नाम क्या था, जो पहला, सबसे पहला उस समय जो प्रिमिटिव हॉर्स था उसका नाम था इओहिप्पस। क्या नाम था, इओहिप्पस। ये इओहिप्पस जैसे जैसे Evolution हुआ वैसे मीजोहिप्पस में बदला, और मीजोहिप्पस बदल गया किसमें, मर्गोहिप्पस, ठीक है ना। मर्गोहिप्पस बदला प्लियोहिप्पस, और आज जो आप जो आपका सबसे मॉडर्न क्या है हॉर्स है उसका नाम क्या है, इक्वस। क्या नाम है, इक्वस। कोई भी आप बोले तो आप सीधा बता दीजिएगा उसका नाम क्या है, इक्वस। जैसे कहा जाता है कि अगर फॉसिल की डेटिंग करनी हो कि ये हमारा फॉसिल कितना पुराना है, इसके लिए बहुत सारे डील मेथड्स हैं, बहुत सारे मेथड्स ऐसे हैं जिनसे हम क्या कर सकते हैं, रेडियो कार्बन मेथड्स है जिनके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, इन, इन सबको कर सकते हैं। उसमें एक बहुत ही क्या है महत्वपूर्ण और बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड्स है जिसका नाम है इलेक्ट्रॉन स्पिन रेजोनेंस मेथड्स, ठीक है। ये क्लियर हो गया। देखिए बहुत सारे क्या हैं जुरासिक या हम कह सकते हैं फॉसिल पार्क हैं, और वो फॉसिल पार्क क्या है अपने इंडिया में हैं। जैसे पहला है आपका Birbal Sahni institute of palaeobotany, ठीक है, लखनऊ में है। और एक इसमें क्या था मध्य प्रदेश में जो क्या है मंडला डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर मिला एक 50 साल पुराना एक फॉरेस्ट है, 50 साल नहीं 50 मिलियन ईयर्स एगो का क्या है एक पुराना फॉरेस्ट है जिसको प्रिजर्व करके रखा गया है in the form of fossil. तो ये आपका पूरा था किसके बारे में, फॉसिलाइजेशन के बारे में। और देख रहे हैं कैसे Evolution हुआ है सारी चीज़ों में, पहले क्या बना था, अभी जब आगे हम जाएंगे और पढ़ेंगे किसमें, अभी जब किंगडम वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें भी देखते हैं कि पोरीफेरा से कैसे चीज़ें बनी थी। और अगर हम आपको बताना चाहेंगे कि जो सबसे पुराना, सबसे पुराना जो फॉसिल है उसका जो डेटिंग एज है वो है लगभग 3.4 बिलियन ईयर, बिलियन 3.4 बिलियन ईयर्स, वो क्या है, साइनोबैक्टीरिया, ठीक है ना, जो इसका फॉसिल सबसे पहले मिला था और जिसकी डेटिंग एज थी कितना, 3.4 मिलियन, ठीक है ना। ये आपका था फॉसिल के बारे में। अब हम नेक्स्ट पढ़ेंगे अगला अपना क्या, जियोलॉजिकल टाइम स्केल, जिससे हमको उससे भी क्या होगा ये पता चलेगा कि कैसे जुरासिक पीरियड में या ईरा में कैसे कैसे चीज़ें कैसे डेवलप हुई, उन सब के बारे में हमको वहाँ पर पढ़ना है। देखिए हमने अपने चैनल का नाम जो था उसको क्या कर दिया है, चेंज कर दिया है, जीनियस स्टडी पॉइंट्स, ठीक है ना। तो ये नाम है, तो please subscribe and watch my video. Thank you.